हेलो, Rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम idli dosa के साथ खाई जाने वाली नारियल की मज़ेदार चटनी बनाएंगे। ये चटनी बनाना बहुत आसान है और सिर्फ दो मिनट में बनके तैयार हो जाती है। यहाँ पे मैंने आधा नारियल ले लिया, इसे छोटे टुकड़ों में काट के मिक्सी के जार में डाल दिया है। साथ में हम इसमें धनिया डाल देंगे। मैंने यहाँ पे धनिया की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा रखी है, आप चाहे तो कम भी कर सकते हैं। आधा कटोरी हम इसमें दही ऐड कर देंगे और साथ में हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे लिए तीन हरी मिर्च। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। हरी मिर्च को हम बीच में से तोड़ के डाल देंगे। साथ में हम इसमें एक इंच अदरक के टुकड़े को अच्छे से छील के छोटे टुकड़ों में काट के डाल देंगे ताकि ये भी अच्छे से पिस जाए। आधा चम्मच हम इसमें साबुत जीरा डाल देंगे। आप चाहे तो इसकी जगह जीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच हम नमक ऐड कर देंगे और इसे पीस के तैयार कर लेंगे। अभी ये चटनी काफ़ी गाढ़ी लग रही है तो थोड़ा सा दही डाल के मैंने इसको पतला कर लिया और ये देखिए चटनी हमारी बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपको ज़्यादा पतली पसंद है तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। और ये हमारी नारियल की मज़ेदार सी चटनी बनके तैयार हो गई। अब हम इसके लिए एक तड़का लगा देंगे, इससे चटनी का स्वाद दुगुना हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, पैन में हम दो चम्मच तेल डालेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें आधा छोटी चम्मच राई डाल देंगे। राई अच्छे से चटक गई है। अब हम इसमें करी पत्ता ऐड करेंगे। करी पत्ता से चटनी का स्वाद कई गुना अच्छा आता है। अगर आपके पास है तो आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिए। और यहाँ पे मैंने दो सूखी लाल मिर्च लिए, इसको बीच में से तोड़ के डाल दिया है। लाल मिर्च हमारी हल्की सी भुन चुकी है तो अब हम इसे चटनी में ऐड कर देंगे। और ये हमारी मज़ेदार सी nariyal ki chatni बन के तैयार हो गई। इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप एक बार nariyal ki chatni इस तरीके से बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर करना। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी।